Hello guys and welcome back to Team Car Delight. So आज हम बात करने वाले हैं न्यू Hyundai Verna के बारे में। कब न्यू Verna लॉन्च होने वाली है, ये फेसलिफ्ट रहेगा या फिर न्यू जनरेशन रहेगी, क्या क्या यहाँ पे फीचर्स आएंगे, क्या क्या न्यू इंजन ऑप्शन मिलेंगे, स्पेस एंड कंफर्ट अभी Verna में आपको काफ़ी कम मिलता है तो अब इंक्रीज़ करा जाएगा या नहीं करा जाएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं इस वीडियो में। सो अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, make sure to hit the subscribe button right away and click the bell icon. And दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सो, ये है न्यू Verna का एक्सटीरियर डिज़ाइन एंड आप देख सकते हैं कार काफ़ी ग्रो हुई है, यानी कि जो लेंथ है वो इंक्रीज़ करी गई है, जो कार की विड्थ है वो इंक्रीज़ करी गई है एंड ओवरऑल कार एक काफ़ी ज़्यादा बिग लुक ऑफर कर रही है। इसका ये मतलब है कि आपको इंटीरियर में ज़्यादा स्पेस भी मिलेगी, ज़्यादा कंफर्ट भी मिलेगा और जो बूट स्पेस है वो भी इंक्रीज़ करा जाएगा। तो न्यू Verna जो इंडिया में लॉन्च करी जाएगी उसका जो डिज़ाइन है, जो न्यू एलांट्रा है ब्रॉड मार्केट में, उससे काफ़ी ज़्यादा आपको सिमिलर मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही वाइड ग्रिल दी गई है in piano black finish, split type headlamp available है। तो ऊपर की साइड आपको day time running lights and turn indicators मिल जाएंगे। उसके ठीक नीचे यहाँ पे एलईडी हेडलैम्प दिए गए हैं जो कि एलईडी रिफ्लेक्टर हेडलैम्प है, प्रोजेक्टर हेडलैम्प नहीं मिलता। एंड यहाँ पे आप कार की साइड प्रोफाइल देख सकते हैं, बहुत ही sharp cuts and creases use करी गई है, शोल्डर लाइन काफ़ी ब्रॉड मिलेगी एंड कार काफ़ी modern and up market look offer करी है। पहले के कंपैरिजन में ये जो डिज़ाइन है कंप्लीटली आपको न्यू मिलता है और बहुत ज़्यादा अप मार्केट एंड रिफ्रेशिंग भी है। एंड यहाँ पे अलॉय व्हील्स आप देख सकते हैं 16 इंचेस के new style diamond cut alloy wheels मिल जाएंगे। Newly design O R V M available रहेगा, sunroof and shark fin antenna मिल जाएगी। एंड कुछ ऐसा यहाँ पे रियर भी स्पाई करा गया है। सो एक्चुअल में जो आपको रियर मिलेगा वो एलांट्रा से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर मिलेगा। सो, जैसे वेन्यू में अभी कनेक्टेड टेल लैम्प यूनिट आ रहे हैं, वैसे ही यहाँ पे लॉन्च करे जाएंगे Verna में भी। जो आपको कनेक्टेड एलईडी टेल लैम्प्स मिल जाएंगे जो कि नाइट में काफ़ी बढ़िया लुक ऑफर करते हैं। Complete LED tail lamps available रहेंगे। एंड रियर डिज़ाइन भी आपको काफ़ी स्पोर्टी मिलता है। यहाँ पे डिफ्यूजर अवेलेबल है, sharp cuts and creases use करी गई है on the bumper also. So car is very sporty and up market. अब बात करते हैं इंटीरियर्स के बारे में। सो यहाँ पे आप इंटीरियर भी देख सकते हैं, इंटीरियर भी स्पाई करा गया, बट स्पाई इमेजेस में इंटीरियर की जो एग्जैक्ट क्लैरिटी है वो आपको नहीं मिल पाएगी। सो एलांट्रा की तरह यहाँ पे इंटीरियर भी अब लॉन्च करा जाएगा। सो एलांट्रा से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होगा, एग्जैक्ट सेम आपको नहीं मिलेगा लेकिन बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी होगी। सो कुछ आपको ऐसा यहाँ पे इंटीरियर डिज़ाइन मिलेगा। Then यहाँ पे डुअल टोन डैशबोर्ड अवेलेबल रहेगा। जो इंटीरियर की फिट एंड फिनिश क्वालिटी है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करी जा रही है। यहाँ पे डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा एंड एसी वेंट्स का डिज़ाइन आप देख सकते हैं। ओवरऑल जो स्विचेस हैं, जो बटन्स हैं, क्वालिटी है वो काफ़ी मैसिवली इंक्रीज करी जा रही है। तो कम्प्लीटली न्यू डिज़ाइन का आपको डैशबोर्ड मिलेगा, न्यू डिज़ाइन की आपको अपॉल्स्ट्री मिलेगी एंड ओवरऑल जो स्पेस है कार में, जो कंफर्ट है, जो विंडोज़ का साइज़ है वो सब इंक्रीज़ करा जा रहा है। अब बात करते हैं कुछ टॉप फीचर्स के बारे में। उससे पहले दोस्तों यहाँ पे जो ड्राइवेबिलिटी है, जो सस्पेंशन सेटअप है, जो हैंडलिंग है, गियर है, क्लच है, उन सबको इंप्रूव करा जाएगा because it's a new generation. So completely यहाँ पे चेंज आपको कार मिलेगी from every inch to inch.
एंड अब बात करते हैं यहाँ पे टॉप फीचर्स के बारे में। तो करंट जो फीचर्स हैं वो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, six air bags, LED headlamp, tail lamp, all four disc brake, electric sunroof, digital cluster, eight inches का infotainment system, front ventilated seats, cruise control, TPMS and front parking sensor. So ये टॉप फीचर्स हैं जो कि करंटली अवेलेबल हैं। तो ये सारे फीचर्स जो है वो कैरी फॉरवर्ड मिलेंगे आपको न्यू Verna में। और इसके अलावा जो New Features ऐड करे जा रहे हैं वो है ये सारे। बोस का आपको एट स्पीकर का साउंड सिस्टम मिलेगा, साथ में एडास अवेलेबल रहेगा जो कि Alcazar में भी अब आने वाला है एंड Creta में भी आने वाला है। कुछ टाइम के बाद ये दोनों गाड़ियाँ अपडेट होंगी एंड Verna में भी एडास आएगा। Then यहाँ पे ten point two five inches का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, अमेजॉन एलेक्सा सपोर्ट मिलेगा, sixty plus connected car features available रहेंगे, three sixty camera, sixty four colour ambient lighting, air purifier, power driver seat, drive modes, बाकी सारे जो ओल्ड फीचर्स हैं जैसे कि वेंटिलेटेड सीट्स, तो वो सब दोस्तों को कंटिन्यूड ही मिलेगी। और अब बात करते हैं इंजन ऑप्शंस के बारे में। सो जो करंटली अवेलेबल है वो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। 1.5 litre four cylinder naturally aspirated petrol engine with six speed manual and IVT gear box. Then आता है one litre three cylinder turbo petrol engine with seven speed DCT gear box. And third and last है 1.5 litre four cylinder turbo charge diesel engine and ये भी अवेलेबल है six speed manual and torque converter automatic के साथ। ये तीनों ही इंजन दोस्तों आपको आगे भी कंटिन्यूड मिलेंगे न्यू Verna में, बट यहाँ पे जो माइलेज है वो थोड़ी बहुत इंक्रीज करी जा रही है because यहाँ पे जो माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी है वो यूज़ करी जाएगी। तो माइल्ड हाइब्रिड में आपको ब्रेक रीजनरेशन मिल जाएगा, ऑटो स्टार्ट स्टॉप मिल जाएगा। सो ये सब फीचर्स अवेलेबल रहेंगे जिससे माइलेज इंक्रीज हो जाएगी। तो अब बात करते हैं Price एंड Launch Date के बारे में। सो यहाँ पे आप current price and new expected price भी देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। सो लोअर ट्रिम्स का जो Price है वो आठ से दस हज़ार इंक्रीज़ करा जाएगा। जो हायर ट्रिम्स हैं तो उसका Price जो है दोस्तों वो पंद्रह से बीस हज़ार इंक्रीज़ करा जाएगा। बात करें Launch Date के बारे में तो ये ऑटो एक्सपो में पहले अनवील करी जाएगी, यानी कि शोकेस करी जाएगी, उसके बाद ये फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2023 में लॉन्च कर दी जाएगी। सो कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया है एंड Verna भी यहाँ पे काफ़ी अब मेजर चेंजेस ऑफर करने वाली है।
सो, ये थी दोस्तों Hyundai Verna की कंप्लीट डिटेल्स एंड ऐसी आपको किसी और कार की चाहिए तो आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। अगर आपकी कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में हमारे से पूछ सकते हैं। एंड इसी के साथ अगर आपको किसी भी कार की सर्विस कॉस्ट चेक करनी है वो हमारी लिस्टेड है हमारी वेबसाइट के ऊपर, हर एक कार की एग्जैक्ट ऑफिशियल सर्विस कॉस्ट। तो कोई भी कार आप परचेज करने का प्लान करें वो सर्विस कॉस्ट ज़रूर चेक करें ताकि आपको किस कार की सर्विस कॉस्ट हाई है किसकी कम है आपको सब कुछ पता चल सके।